क्छा भार्भी पानिज विसय के इंतरगत हम ब्यवसाय आध्याइन विसय का अध्याइन करने झा रहे हैं अध्याए एक में प्रबंद की प्रकृती एवं महत्व अध्याइ एक है इस अध्याय के अंतरगत हम ये जानेगे कि प्रवंद क्या है, प्रवंद की परिवासाइं क्या है, प्रवंद की अधारना क्या है, प्रवंद की विसेस्ताइं, प्रवंद का महत्व, और भी प्रवंद से जुड़ी विविन्नी चीजों के बारे में हम यहां अध्यन करेंग जैसा कि हम सामान्य तोर पर जानते हैं, यानि management, किसी भी कारे को करने के लिए हमें एक विवस्था को बनाना पड़ता है, यदि हम किसी भी कारे को करते हैं, तो उससे सम्मंदित सामग्रियों को हमें जुटाना होता है, उसका भर्ट distribution करना होता है, इसी बिकार से हम प्रवंद को एक सामान्य विवस्था के रूप में जानते हैं, लेकिन जहां तक हम ब्यवसाइक क्रियाओं के अंतरगत प्रवंद का धिन करते हैं, तो हम मुख्य रूप से जानते हैं कि आधनिक समय में प्रवंद को एक विशाई के रूप में मुख्य रू करांती का जन्म हुगा था उत्पादन मशीनों से होने लगा था बड़ी मात्रा में उत्पादन होने लगा एकाईयों की मात्रा बढ़ गई उस समय जो है बड़ी मात्रा में हमें प्रबंद की आवशक्ता पढ़ने लगी थे पूर्वे के समय में यदि हम देखे तो पादन क मिन्हार अकार समें तेंत छोटा होता था कुटीर अध्यक के द्वारा हीDieे कितार के स्षाथ जब क्राश्यार अधिकर जन्म परहों तो बढ़ी मात्रा में उत्पादन किया जाने लगा जिससे बढ़ी मात्रा में उत्पादन क साधन जैसे श्रमिक sing चमाल, मशीन, बिट, बाजार आदी के बीच में प्रभावकून सहयोग और समनवय की आवशक्ता महसूस की जाने लगी। जिसके फल्स रूप हम नहीं जाना कि प्रवंद जो है मुख्य रूप से ब्यवशाय क्रियाओं में सम्मिलित हुगा और जिसके फल्स रूप देश के तीब्र आर्थिक विकास के पीछे प्रवंद की अपनी मुख्य भूंका रही है। आज भारत जैसे विकासिल देश में तेजी से जो आर्थिक विकास हो रहा है उसमें भी प्रवंद की अपनी एक महत्पूर्ण भूंका है। प्रवंद की कुछ महत्पूर्ण अवधाने रही हैं जिनके बारे में हम जानेंगे। नमर एक है प्रवंद का संबंद व्यक्तियों से कारे कराने से है। जैसे कि इस बिंदू के अंतरगत हम देख रहे हैं कि प्रवंद का संबंद जो है करमचारियों से कारे कराने की कला है। उन सबी को संबंदित कारे के अंसार निर्देश और आदेश प्रदान करने से है। वास्तों में प्रवंद जो है उन्हें नेतत भी प्रदान करता है। वहीं दूसरे बिंदू की ओर हम चलते हैं। दूसरे बिंदू जो हमारे सामने हैं समुखों से मिलकर कारे कराने की कला है प्रवंध। प्रवंध के अंतकत कारे अकेले ना किये जाकर व्यक्तियों के सामोहिक प्रयास्मस के द्वारा संपन्न होता है। इसमें प्रवंधक स्रमकों के साथ सामन्यस्य के माध्यम से उत्पादन व्रद्धी में योगदान देता है। इस प्रकार प्रवंध तता स्रमिक दोनों मिलकर उत्पादकता व्रद्धी में योगदान देते हैं। प्रवंद के अउधाना के तीसरे विंदू के अंतरकत हम देखते हैं कि प्रवंद एक प्रक्रिया के रूप में है. वास्तों में प्रवंद जो है एक सतर प्रक्रिया है जो की उत्पादन प्रक्रिया के साथ-साथ चलता रहता है. योजना के अनुरूप, संग ठनात्मक धाचा, कर्मिचारियों की निउक्ति करना, उनका निर्देशन करना, उन पर नियंतर्ण रखना, साथी साधनों के बीच में समन्वाइ बनाए रखना, एवं समय समय पर उने आवी प्रेरित करते रहना। ये सभी कारे ऐसे हैं, जो की निरंतर एक उक्रम में चलते रहते हैं। इसलिए कहा गया है कि प्रवंद जो है एक सतत प्रक्रिया है। अगले बिंदू की ओर चलते हम, प्रवंद जो है एक नवीन बिचारों वाली शक्ति है। उत्पादन को बाजार के अनकूल बनाना, एव कम होने पर उत्पादन को समायुजत नहीं करना है, बलकि बाजार में नए आउस्वरों की खोच करना और लगतार उत्पादन में ब्रद्धी करना है। इसके लिए यदि प्रवंद की विवस्ता के अंतर के चाहें, तो उत्पादनों के साधनों में हम बचत करके मांग में ब्रद्धी कर सकते हैं, लागत में कमी कर सकते हैं, इस प्रकार से यहां पर हम यह जानते हैं कि प्रवंद जो है एक नवीन बिचारों वाली शक्ती है। अगले बिंदु में प्रवंद ब्यवसाय का गत्यात्मक एवां जीवन दाई तत्व है। प्रवंद जो है ब्यवसा कि प्रवंद भी उत्पादन का एक साधन है किन्तु यह महत्पूर्ण है प्रवंद संसाधनों के कोशलतम उप्योग से संबंदित है जो की बेवसाय के लिए जीवन दाई है है भासांग की अंतरगास हम प्रवंद के बारे मैं यहां पर जाने गए बास्तों में प्रवंद यह जानने की कला है कि हम क्या करना चाहते हैं और जो हम करना चाहते हैं उसमें यह देखना कि हम उसकारे को कितने बैहतर दंग से शरete और मेंट fryiko health type इस समंद्ध में विविन अर्थासियों का यहां पर परिभासां के समंद्ध में कहना है विलियम एवं न्यूमेन के अमसार किसी सामानी या विस्ष्ट देश्य की पूर्ती के लिए किसी व्यक्ति समूर के प्रयत्नों का मार्दर्सन नेतत्व तथा नियंत्रम प्रवंद कहल यहां पर लारेंस एपन ने कहा है कि प्रवंद व्यक्तियों का विकास है ना की वस्टूंओं का निर्देशां यहां पर प्रवंद को केवल कर्मिचारी प्रवंद के रूप में देखा गया है इसलिए एक संकुचित परिवासा मानी गई नहीं पर लुईस एलन के अंसार प्रवंद वही है जो प्रवंदक कारे करता है इसमें प्रवंदक की सभी कारें को प्रवंद माना गया है अर्थात जो भी प्रवंदक कारे करता है वो सारे कारे प्रवंद से जुड़े माने जाते हैं हैं हेंरी फ्योल ने कहा है प्रवंद से क्यासा है पूर्वा नुमान लगाना एवं योजना वनाना संगठित करना आदेश देना निर्देश देना समन्वय तथा नियंत्र करना है वहीं पर नूमेन एवं समर के अंसार प्रवंधक एक व्यक्ति है जो लोगों तथा अन्य सादनों के साथ मिलकर कारे पूरा कराता है अपने उद्देश को पूरा करने के लिए वह दूसरों के कारे कलापों में समन्वय इस्थापित करता है परंतु स्वयम कारे संचालन में भाग नहीं लेता यहां पर हमने विविन परिवासाओं के अंतरगत यह पाया कि प्रवंध एक बैज्ञानिक एवं कलात्मत प्रक्रिया है जो संस्था के विशिष्ट देश्यों की प्राप्ति है तू नियोजन, संगठन, निर्देशन वा नियंत्रन द्वारा मानिवी बाभौतिक संसाधन के समनबाय तथा सदूपियोग से संबन्द रखता है कि अगया कि अगया कि अगया कि विविन ने विद्वानों द्वारा दीगई प्रवंध की परिवासाओं का विश्लेशा करने के उपरांग इसकी वहम प्रमुख बिसेश्ता या लक्षणों की और आगे बढ़ते हैं जैसा कि हम जानते हैं नमबर एक बिंदू इसमें है प्रवंध उद्देश्य पूर्ण होता है प्रवंध की या बैवस्था अपनाने के पीछे मुख्य रूप से उद्देश्य या लक्ष का होना अतियावश्यक है कोई भी संस्ता अपने लक्ष या उद्देश्य को निर्धारित कर समूहों के प्रयासों से सफलता प्राप्त करने का प्रयास करता है दूसरा हम जैसा की जानते हैं सामोहिक प्रयास एक संस्ता या उपक्रम अपने कारेों का संपादन सामुहिक प्रयास के माध्यम से ही करता है इसमें टीम भावना के साथ समनबाई की भावना पैदा की जाती है तीसरी विसेश्ता है इसका प्रवंद एक प्रक्रिया है इसमें प्रवंद के सभी कारे नियोजन, संगठन, नियुक्ती, निर्देशन, समनबाई तथा नियंत्रण आती है और ये कारे एक उपक्रम में निरंतर संचालित होते रहते हैं अता है पूर्व में भी कहा गया है कि प्रवंद जो है प्रक्रिया एक सतत प्रक्रिया के रूप में होती है चोथा बिंदु इसका संसादनों का कोशलतम उप्योग प्रवंद के माध्यम से उत्पादन के समस संसादनों का हम बहतर रूप से उप्योग करते हैं अता है न्यून्तम लागत पर अधिक बैतर उत्पादन की प्राप्ती होती है। वहीं उत्भुकताओं को अधिकतन संतुष्टी प्रदान करता है। साती सामाजिक कल्यान में भी प्रद्धी करता है। नमबर पाच विंदू है सार्व भौमिकता। प्रवंद सार्व भौमिक है। अर्थात ये सभी जगह पाया जाता है। ये किसी संस्था, व्यक्ति, देश, समाज, तक्सीमित न रहकर सभी जगह व्यापत होता है। ब्यवसाइक संस्थाओं के साथ साथ गैर ब्यवसाइक सं प्रवंद्ध बास्तों में अर्जित प्रतिभा के रूत में बीए और प्रवंद्ध एक अद्रश्य कोशल है। प्रवंद्ध का जो कौशल है वो व्योसाय के परिणामों से जुड़ा होता है। अर्था जितने बहतर परिणाम होते हैं उतनी ही बहतर प्रवंद्ध की व्यवस्ता के कौशल को प्रगट करती है। प्रवंद्ध, संगठन और प्रसासन में अंतर आए इन तीनों में हम अंतर देखते हैं। प्रवंद्ध, संगठन और प्रसासन शब्दों का प्रयोग समनार्थ रूप से किया जाता है। परंतु आधिनिक समय में इन सब्दों में अंतर किया जाता है। इन तीनों में क्या अंतर हैं इसका अधिन करने से पूरवहन प्रवंद्ध का संगठन तथा प्रसासन से क्या संबंद हैं यह हम संचित्टे में देखेंगे। प्रवंद्ध संगठन से अधिक व्यापक है। प्रवंद्ध के प्रमुक कारियों में एक संगठन भी संबले थे। संगठन एक प्रक्रिया है जिसमें उद्यम के कारे कलापों को परिवासित किया जाता है। वही प्रवंद और प्रसासन के बारे में ये कहा जाता है कि प्रसासन को प्रवंद से अधिक व्यापक मानते हैं अते अन्य विद्वान प्रसासन को प्रवंद का ही अंग मानते हैं आए हम इनमें तीनों बिन्दों के अधार पर हम अंतर देखते हैं सरव प्रताम नीतियों के अधार पर देखते हैं, प्रबंद जो है नीतियों के क्रियानवयन से संबंद रखता है, वहीं संगठन, ये नीतियों को क्रियानवयन करने वाला तंत्र है, प्रिसासन जो है, वो नीतियों के निर्मान से संबंद रखता है, ये नीतियों का निर्मा करता है कि कारे के अंतरकत हम देखें प्रवंद का संबंद जो है कर्मेचारियों के निर्देशन समन्वय तथा अभी प्रिर्णा से संबंदित होता है वहीं संगठन के कारे के अंतरकत हम पाते हैं, ये संस्ता के समस्त कर्मेचारियों के मद्ध, संबंधों को ब्यक्त करता है.